Hello friends, welcome back once again to our YouTube channel incredible Abhishek. तो जैसा कि आपको पता होगा कि आज से हमारा GS 365 का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका जो है वो पहला लेक्चर है जहां पर हम पॉलिटी को डिस्कस करेंगे, जहां पर हम पहला टॉपिक जो कि मेकिंग ऑफ the constitution है उसे डिस्कस करेंगे। देखिए, आप थंबनेल पे देखेंगे तो वहाँ पर आपको 2 लिखा होगा, तो 2 का बेसिकली मतलब है कि ये जो सीक्वेंशियल में है वो आपका दूसरा है, अदरवाइज ये पॉलिटी का आपका पहला लेक्चर है। पहले लेक्चर में बेसिकली क्या था, जो सीक्वेंशियल था उसमें हम लोगों ने ओरिएंटेशन और सिलेबस को डिस्कस किया था, जो आपको वीडियो सेक्शन में नहीं मिलेगा, वो आप प्लेलिस्ट में जब जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। आप इस चीज़ को, एक बेसिक चीज़ को समझ जाएंगे पहले कि आपको प्लेलिस्ट में दो प्लेलिस्ट दिखेंगे, एक आपको दिखेगा GS 365 का और दूसरा आपको दिखेगा GS 365 topic wise. That means अगर GS 365 है तो उसके बाद आपको पॉलिटी देखने के लिए मिलेगा। तो इसका मतलब आप साफ साफ समझ जाएंगे कि इस GS 365 में आपके 365 लेक्चर्स या फिर जितने भी आपके 365 आवर्स में क्लासेस होंगे वो पूरा सीक्वेंशियल होगा। लेकिन इसमें जो आपका ये प्लेलिस्ट होगा इसमें सिर्फ और सिर्फ पॉलिटी के ही लेक्चर्स आएंगे। इसके बाद आपको इसका इसी तरह से ज्योग्राफी का लेक्चर आएगा और अलग अलग प्रकार से आपको लेक्चर्स आते रहेंगे। तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं पहले कि इस तरह से आपको दो प्लेलिस्ट को फॉलो करने की ज़रूरत है, ठीक है। ये बात आपको समझ आ गई होगी। इसके बाद देखिए, अगर हम देखते हैं पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन को, तो बेसिकली आप समझेंगे कि पॉलिटी की बेसिकली जो शुरुआत होती है वो आपका, जब हम पॉलिटी की बात करते हैं तो बेसिकली जब भी हम पॉलिटी की बात करते हैं तो पॉलिटी बेसिकली स्टार्ट होता है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड यानी कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट से, किस प्रकार से हमारी जो ये डेवलप हुई। बट अगर हम इसे मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। इसी कारण से इस टॉपिक को हम मॉडर्न हिस्ट्री में डिस्कस करेंगे। हम ऑफिशियली जो पॉलिटी का चैप्टर है यानी कि मेकिंग ऑफ the constitution, वहाँ से आज हम स्टार्ट करने जा रहे होंगे। तो आज हम जो पहला <clears throat> topic देखने जा रहे होंगे वो है आपका making of the Indian constitution, ठीक है। ये आपका शॉर्ट सिंबल होगा कॉन्स्टिट्यूशन का, जो कि आगे के पॉलिटी लेक्चर्स में भी हम इसको यूज़ करते रहेंगे। तो देखिए, making of the Indian constitution में बेसिकली हमें तो डिस्कस करना है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में, उसके इवोल्यूशन, कॉम्पोजिशंस के बारे में। बट जैसा कि ये पॉलिटी का लेक्चर है तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन और पॉलिटी के बीच में बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए, थोड़े से बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। ऑल्दो ये सारी चीज़ें जो है पॉलिटी स्पेशल बैचेस में होती हैं, जहाँ पर हम मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करते हैं, वहाँ पर पॉलिटिकल थ्योरी पे बातें होती है। बट आज हम बेसिक लेक्चर है तो थोड़ा सा हम जानकारी ले लेते हैं, because हमें समझना होगा कि अगर हम making of the Indian constitution की बात करें तो बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन कहते ही किसे हैं। अगर आपको ये पता चल जाता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, क्या स्पेशल फीचर्स हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, वो सारी चीज़ें अगर आपको पता चल जाए तो चीज़ें थोड़ी सी क्लियर हो जाती हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखेंगे, एक हमारे सामने कॉन्स्टिट्यूशन है, दूसरी तरफ हमारे सामने पॉलिटी है। हम यूजुअली कहते हैं कि हम पॉलिटी पढ़ रहे हैं, बट बेसिक डिफरेंस समझना पड़ेगा कि what is basically the constitution and what is basically the polity. तो देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक सा मीनिंग होता है collection of rules and provisions on the basis of which a country is governed. कहने का मतलब बहुत ही सिंपल है कि ये क्या है, इसमें आपको रूल्स देखने के लिए मिलेंगे, प्रोविजंस देखने के लिए मिलेंगे, जिसके मदद से रूल्स एंड रेगुलेशंस आपको देखने के लिए मिलेंगे, प्रोविजंस देखने के लिए मिलेंगे, जिसके मदद से जो है आपके कोई भी कंट्री को क्या किया जाता है, रन किया जाता है। क्योंकि देखिए, अगर कहीं पर भी किसी भी कंट्री में अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, कुछ set of rules and regulations नहीं है, तो उस कंट्री को रूल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, वो अच्छे से नहीं चल सकता है। क्योंकि कंट्री में बेसिकली किसी भी कंट्री के आमतौर पे चार पिलर्स होते हैं, यानी चार आपके पिलर्स होते हैं बेसिकली आपका, जैसे पॉपुलेशन हो गया, गवर्नमेंट हो गया, गवर्नमेंट की सोवरेनिटी होनी चाहिए, एक टेरिटोरी होनी चाहिए। ये आपके फोर, ये हम आगे भी डिस्कस करेंगे जब हम सेलिएंट फीचर को देखेंगे। बट देखिए, किसी भी कंट्री को रन करने के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, चाहे वो रूल्स रिटर्न हो सकते हैं या अनरिटर्न हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल, इंडिया में आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन देखने के लिए मिलता है, वो क्या है, अपने आप में एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है। लेकिन आप ब्रिटेन में देखेंगे तो ब्रिटेन में आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। लेकिन वहीं पर अगर हम देखते हैं पॉलिटी को, तो पॉलिटी जो बेसिकली टर्म है वो है applied part of the constitution या फिर applied form of the constitution. तो कॉन्स्टिट्यूशन का जब अप्लाइड फॉर्म हम देखते हैं तो उसे हम पॉलिटी कहते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू अगर इस चीज़ को समझाऊं तो आपको चीज़ें थोड़ी सी बेहतर समझ आएगी कि अगर लेट से हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो आप सभी जानते होंगे there is an article called as article 17, जहां पर हम किस चीज़ के ऊपर बात करते हैं तो अनटचेबिलिटी की बात करते हैं, ठीक है। ये बात आपको पता होगी, ये हम फंडामेंटल राइट में डिस्कस करेंगे। अगर कोई स्टूडेंट ऐसा बिगनर है जिसे अनटचेबिलिटी ये सब आर्टिकल्स के बारे में नहीं पता तो वो हम इसको डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर क्लियर हो जाएगा, तो कोई इसमें टेंशन लेने की बात बिल्कुल भी नहीं है। तो जब हम आर्टिकल 17 की बात करते हैं तो ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट हो गया। जब हम कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस करते हैं तो ये हमारा हो गया आर्टिकल 17 अनटचेबिलिटी। बट जब वही बेसिकली हम पॉलिटी की बात करते हैं तो पॉलिटी में आपका Parliament के द्वारा इनेक्टेड लॉ हो जाए। जैसे कि आपके सामने एक लॉ आता है untouchability abolition act of 1955, जिसे बाद में 1976 में एक नया नाम दे दिया गया है जिसे हम कहते हैं civil right protection act, ठीक है। तो आप यहाँ पर इस चीज़ को देख सकते हैं कि जब हम बात कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन की तो हम लोग ने डिस्कस किया कि अनटचेबिलिटी बेसिकली जो है हमारे यहाँ पर प्रोहिबिटेड है, आप इसको प्रैक्टिस नहीं कर सकते। अब इसी के बेसिस पर अगर आप देखते हैं तो आपको यहाँ पे ये देखने के लिए मिलता है कि एक Parliament ने एक एक्ट लाया है जो कि 1955 में लाया था। इसके बाद इसे अमेंड करके बेसिकली इसे रीनेम किया गया था 1976 में, जिसे हम सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट कहते हैं। तो ये आपका किस पार्ट में आ गया, ये आपका आ गया पॉलिटी के पार्ट में। तो बेसिकली सिर्फ यही डिफरेंस है जब हम बात करते हैं पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन के बीच में कि पॉलिटी जो आपका बेसिकली है वो अप्लाइड फॉर्म होता है किसका, कॉन्स्टिट्यूशन का। तो जहां पर हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं वहां पर हम set of rules and regulations की बात करते हैं, प्रोविजंस की बात करते हैं जिसके थ्रू एक कंट्री को गवर्न किया जाता है। वहीं पर अगर हम देखते हैं पॉलिटी की तो उसी का वो अप्लाइड वर्जन होता है, एक दूसरे सेंस में हम इसे पॉलिटिकल सिस्टम भी कह सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं इस चीज़ को। तो देखिए अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो आप देखेंगे कि हमें डिस्कस करना है making of the Indian constitution. अब यहाँ से आपका जो है वो बेसिकली इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट हो गया। तो हम लोग ने समझ लिया कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली हम जो इसके सेलिएंट फीचर्स हैं वो हम देखेंगे आपके <clears throat> next lecture में, जिसमें सेलिएंट फीचर्स को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब हम अगर यहाँ पर देखते हैं कि making of the Indian constitution को अगर हम देखें तो सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि making of the Indian constitution तो ठीक है, बट सबसे पहले ये जानने की ज़रूरत है कि आखिर इस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया किसने, क्योंकि अगर हम ये समझ जाते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया किसने है तो इस चीज़ को डिस्कस करना ईजी हो जाता है। तो सबसे पहले आप ये देख सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को जो बेसिकली फ्रेम किया गया है वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा किया गया है, ठीक है। किसके द्वारा किया गया है? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा किया गया। अब देखिए नया टर्म आ गया, that is constituent assembly. अब हमें ये समझना होगा कि आखिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है क्या, उसके कॉम्पोजिशंस क्या होते हैं, क्या वर्किंग थी, आखिर क्या कौन कौन इसमें व्यक्ति बेसिकली थे, क्या ये एक व्यक्ति था? असेंबली है तो definitely there will be a group of persons. तो यहाँ पर कितने ग्रुप ऑफ पर्सन्स थे और क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में था, उस चीज़ को हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखें तो पहला जो टॉपिक आपका आता है, the first topic that हमें देखना होगा वो आप इसके रनिंग नोट्स अपने साथ साथ बनाते चल सकते हैं। तो पहला जो टॉपिक आ जाएगा वो आएगा इवोल्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है।
कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के हम इवोल्यूशन को समझेंगे, आखिर किस प्रकार से हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो आगे बढ़ा है, ठीक है। तो आपको ये तो पता चल गया constituent assembly is a body that has made the Indian constitution. Constituent assembly वो बॉडी है जिसने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को। हर कंट्री के कोई ना कोई कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करता है। अब बेसिकली हमें ये समझना हो कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है क्या और वो उसका बेसिकली इवोल्यूशन किस प्रकार से हुआ है। तो जब हम यहाँ पर <clears throat> evolution की बात करते हैं तो जो पहला हमारे सामने टॉपिक आ जाता है, पहला जो आता है कि इवोल्यूशन का जो स्टार्टिंग हुआ वो कहाँ से हुआ। तो जो हमारा इवोल्यूशन की स्टार्टिंग हम देखते हैं तो वो हम 1924 में देखते हैं। 1924 में बेसिकली क्या हुआ था कि there was a party whose name is Swaraj party, ठीक है। That was a Swaraj party जहाँ पर उनका कॉन्फ्रेंस हुआ था बेसिकली रांची में। एक रांची में उनका कॉन्फ्रेंस हुआ था 1924 में। यहाँ पर जो स्वराज पार्टी ने है उन्होंने पहली बार आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का क्या डिमांड रखा था, बेसिकली क्या रखा था, डिमांड रखा था, या फिर आप बोल सकते हैं कि रेजोल्यूशन। बट ये रेजोल्यूशन पास नहीं करा पाए थे और बेसिकली ये कोई स्वराज पार्टी उस समय कोई बड़ी पार्टी नहीं थी, लेट से INC नहीं थी। That's why ये जो डिमांड है वो सिर्फ एक डिमांड रखा था कि एक बॉडी होनी चाहिए जो हमारे देश के अनुसार अकॉर्डिंगली जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है उसके अनुसार एक आपके लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाई जा सके। तो यहाँ पर स्वराज पार्टी ने सबसे पहली ऐसी पार्टी थी जिसने इसके बारे में कुछ डिमांड रखा था 1924 में। लेकिन जो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखना होगा कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहला जो नाम आता है वो आता है MN Roy का। MN Roy कौन थे? तो बेसिकली रिवॉल्यूशनरी थे। इनके बारे में हम ज़्यादा डिस्कस तो मॉडर्न हिस्ट्री में कर पाएंगे। ये रिवोल्यूशनरी थे जिनका मेनली हम अगर कंट्रीब्यूशन देखें तो कम्युनिस्ट मूवमेंट इन इंडिया में इनका हमें रोल देखने के लिए मिलता है। बट अभी यहाँ पे हम कम्युनिस्ट मूवमेंट के बारे में डिस्कस नहीं कर सकते। बेसिकली हम यहाँ पे डिस्कस करने हैं कि MN Roy ने क्या किया था। तो MN Roy ने 1934 में जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिमांड रखी थी, ठीक है। इसी के बाद अगर आप देखेंगे, इसी के बाद यहीं पर आपको नेक्स्ट ईयर INC ने भी इस डिमांड को क्या किया था, डिमांड को रेज किया था, ठीक है। तो आपको यहाँ समझने की जरूरत है कि सबसे पहले तो 1924 में स्वराज पार्टी ने यहाँ पर इस डिमांड को रखा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। इसके बाद 1934 में MN Roy आते हैं, उन्होंने इस डिमांड को रखा और इसके बाद आपका जो INC ने इसको पहली बार ऑफिशियली डिमांड रखा 1935 में, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो पहला नाम आपको याद रखना होगा वो MN Roy रखना होगा, क्योंकि आप अगर CDS ये सब एग्जाम में देखें तो बहुत बार इस तरह के क्वेश्चंस आ चुके हैं और ये भी क्वेश्चन आ चुका है आपको, ठीक है।
इसके बाद अगर हम देखें तो यहीं पर एक और चीज़ है जो आप यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं कि 1938 में जवाहरलाल नेहरू ने भी 1938 में जवाहरलाल नेहरू ने भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिमांड रखी थी, ठीक है। उन्होंने ऐसा कहा था कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बनाया जाना चाहिए फ्री इंडिया के लिए बिना किसी आउटसाइडर के इंटरफेरेंस के। और उन्होंने बात की थी कि ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो फॉर्मेशन है वो एडल्ट फ्रेंचाइज पे होना चाहिए। बेसिकली किस पे होना चाहिए? एडल्ट फ्रेंचाइज पे। एडल्ट फ्रेंचाइज का मतलब क्या होता है कि +18 जितने लोग हैं वो आपको वोटिंग करें और अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को क्या करें, इलेक्ट करें, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को यहाँ पर इलेक्ट करें। तो वो है। इसको हम देखेंगे कि बेसिकली डेमोक्रेसी किसे कहते हैं, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी किसे कहते हैं, ये सारी जब हम सब चीज़ें को देखेंगे तो वहाँ पर हम इस चीज़ को बेसिक्स को यहाँ पर क्लियर करेंगे, ठीक है। अब ये हो गया इंडियन साइड से, इतने जितने हम लोगों ने बातें की वो सारी इंडियन साइड से थी, यानी हम लोगों ने स्वराज पार्टी की बात की, इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर आपका MN Roy के बारे में बात किया 1934 में, फिर 1935 में हम लोगों ने बातें की यहाँ पर INC की ऑफिशियल डिमांड की, फिर 1938 में हम देखते हैं यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू की। अब बात आएगी ब्रिटिशर साइड से कि ब्रिटिशर साइड से क्या रेस्पॉन्स हमें देखने के लिए मिलता है। तो सबसे पहला जो हमें देखने के लिए मिलता है वो 1940 में हमें देखने के लिए मिलता है। 1940 में आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, तो 1940 में आपको अगस्त ऑफर देखने के लिए मिलता है। अगस्त ऑफर ने पहली बार इस डिमांड को एक्सेप्ट किया, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के क्या डिमांड को क्या किया, एक्सेप्ट किया, ठीक है। अगस्त ऑफर ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के फॉर्मेशन के डिमांड को एक्सेप्ट किया, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना कि एक्सेप्ट किया था इसे, ठीक है, अगस्त ऑफर ने। अब बेसिकली अगस्त ऑफर क्या है, तो इसकी बेसिक जो डिटेल है वो मॉडर्न हिस्ट्री में मिलेगी। मैं आपको ब्रीफली बताना चाहता हूँ कि दैट अगर आप देखेंगे वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर इंडियंस का ब्रिटिशर्स को सपोर्ट चाहिए था, जिस कारण से Indians were not ready to support the Britishers in the World War II। तो इंडियंस का सपोर्ट पाने के लिए इन्होंने एक ऑफर लाया था जिसे अगस्त ऑफर कहा जाता है, जिसमें अलग अलग तरह के यहाँ पर ऑफर्स दिए गए थे भारत को सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। इसके बाद जो सेकंड आ जाता है वो हम देखते हैं 1942 में। 1942 में हमें देखने के लिए मिलता है क्रिप्स प्रपोजल, ठीक है। क्रिप्स प्रपोजल ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के डिमांड को सीधा रिजेक्ट कर दिया था। तो आप इस बात का याद रखिए, क्रिप्स प्रपोजल ने इस डिमांड को रिजेक्ट कर दिया था। लेकिन the most important जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जानना वो है 1946 का। 1946 की अगर हम बात करते हैं तो the most important cabinet Mission plan. तो कैबिनेट मिशन प्लान आपका आया था 1946 में, जिसने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के डिमांड को एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट करने के साथ साथ जो आज हम देखते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जिसने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया वो बेसिकली कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत ही बनी है। तो आपको याद रखना होगा कि कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत ही ये बनी है। तो अगर एक सिंपल सा स्टेटमेंट हम देख सकते हैं इस पे कि constituent assembly was constituted under the cabinet mission plan. तो ये आप बेसिक चीज़ है जो आपको याद रखनी पड़ेगी। अब the most important thing जो जिस पे आप स्टेट पीसीएस में आमतौर पर बहुत तरह के क्वेश्चंस, बहुत बार इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं, हमें जानना होगा कि बेसिकली कैबिनेट मिशन प्लान में कितने मेंबर्स थे। तो आपको जानना पड़ेगा कि there are 3 members. वहाँ पर कितने मेंबर्स थे? 3 थे। पहले आपके एक मेंबर का नाम है पैट्रिक लॉरेंस, पैट्रिक लॉरेंस, ठीक है। एक व्यक्ति आपके हो गए पैट्रिक लॉरेंस। मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ सो that जो भी रनिंग नोट्स बना रहे होंगे उनके लिए इजी होगा। सो ओके, ठीक है, पैट्रिक लॉरेंस आपके पहले व्यक्ति होगा। <clears throat> Then आपके दूसरे व्यक्ति स्टैफोर्ड क्रिप्स हो जाएंगे। क्रिप्स वही हैं जिन्होंने क्रिप्स प्रपोजल लाया था। हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री में इनके बारे में और भी बहुत ही अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे। इसके बाद आपके आते हैं एवी अलेक्जेंडर, ठीक है, एवी अलेक्जेंडर। तो ये 3 व्यक्ति थे जिनके नाम आपको ध्यान रखने होंगे इसमें। तो आपने बेसिकली समझ लिया होगा कि इवोल्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में हुआ क्या। इवोल्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को हम लोग अगर ब्रीफली डिस्कस करें तो इस प्रकार से हम डिस्कस कर सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की पहली बार डिमांड 1924 में 1924 में स्वराज पार्टी ने रखी थी रांची के अपने कॉन्फ्रेंस में। इसके बाद 1934 में एम.एन. रॉय ने रखी। एम.एन. रॉय के बाद 1935 में आईएनसी, जो कि उस समय की एक बड़ी पार्टी थी, ऑल इंडिया पार्टी कह सकते हैं, उसने इस प्रपोजल को रखा ऑफिशियली। <coughs> इसके बाद 1938 में जवाहरलाल नेहरू ने भी रखा। इसके बाद 1940 में ब्रिटिशर्स के साइड से अगस्त ऑफर में इस डिमांड को एक्सेप्ट किया गया। इसके बाद क्रिप्स प्रपोजल आया 1942 में, जिसने इस डिमांड को एक्सेप्ट नहीं किया और कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो बनता है, जिसके 3 मेंबर थे, पैट्रिक लॉरेंस, स्टैफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर। तो इतनी बातें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी होगी। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि क्रिप्स प्रपोजल क्या था, कैबिनेट मिशन प्लान क्या था, अगस्त ऑफर क्या था। ये सारी चीजें जो है मॉडर्न हिस्ट्री में हम लोग डिस्कस करेंगे, because यहाँ पर हमें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में बेसिकली डिस्कस करना है। अब जब हम ये समझ जाते हैं कि what was the basic evolution कैसे हुआ, तो उसके बाद हमें डिस्कस करना होगा यहाँ पर कॉम्पोजिशन को। अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है वो हमारे सामने आ जाता है कॉम्पोजिशन। हम थोड़ा सा इसके कॉम्पोजिशन को देख लेते हैं। तो अगर हम इस कॉम्पोजिशन को देखना चाहें तो कॉम्पोजिशन को हम लोग कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं। कॉम्पोजिशन को अगर हम लोग देखना चाहें तो कुछ इस प्रकार से हम देख सकते हैं। ओके, सो कॉम्पोजिशन में जो हमारे सामने पहले आते हैं that will be British India under governor, फिर चीफ कमिश्नरेट, और उसके बाद आपका आता है प्रिंसली स्टेट। तो प्रिंसली स्टेट के अंतर्गत आपके 93 सीट्स हो गए, ये आपके 4 हो गए और ये आपके टोटल 292 हो गए। तो आपके ये जो पूरे टोटल होंगे वो होंगे 389। तो टोटल जो सीट्स थी यहाँ पर वो कितनी थी, 389, जहाँ पर British India under governor 292 seats, chief commissioner province के अंतर्गत 4 और प्रिंसली स्टेट के अंतर्गत 93। हम लोग ब्रीफली थोड़ा जान लेते हैं कि ये तीनों चीज है क्या बेसिकली, ताकि आपको थोड़ा समझ आ जाए। तो जब हम ब्रिटिश इंडिया को देखते हैं, अगर आप ये ब्रिटिश इंडिया को देखेंगे उस टाइम के, तो ब्रिटिश इंडिया में कुछ ऐसे प्रोविंस थे जिसे ब्रिटिश के गवर्नर, ब्रिटिशर्स द्वारा अपॉइंटेड गवर्नर्स के द्वारा उसे एडमिनिस्टर किया जाता था, उसे हम ब्रिटिश इंडिया प्रोविंस कहते हैं, जो कि बेसिकली 11 इन नंबर थे। कितने थे? 11 नंबर में थे, जिसमें टोटल सीट्स जो दिए गए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए वो 292 दिए गए। इसके बाद 4 चीफ कमिश्नर प्रोविंस थे जिनके नाम बेसिकली बंगाल, आसाम, बिहार एंड बॉम्बे थे। इसके बाद princely state, princely state basically वो स्टेट थे जहां पर प्रिंसेस यानी कि उस समय के जो राजा थे, किंग्स थे, वो रूल क्या करते थे। उनका डायरेक्ट इन्फ्लुएंस जो था ब्रिटिशर्स का वहां पर नहीं था, बट डेफिनेटली कुछ ना कुछ इन्फ्लुएंस था, ऐसा नहीं था कि वो पूरी तरह से ही ब्रिटिशर्स से अलग थे, ठीक है। तो इस तरह से आपके टोटल 389 सीट्स थे जो कि रेस्पेक्टिवली इस तरह से डिवाइडेड है। बट अगर आप यहाँ पर देखें तो आप ये देख सकते हैं कि 292 सीट्स हैं, बट प्रोविंसेस तो 11 हैं, तो कहीं ना कहीं डिफरेंसेस होंगे क्योंकि ये इक्वली तो डिवाइड हो नहीं सकता। Let's say मैं एग्जांपल देता, अगर आज के हम लोकसभा की बात कर लेते हैं, अगर let's say मैं आप सपोज कर लेता हूँ कि 540 सीट्स हैं, तो 540 सीट्स हैं, हमारे सामने है 28 स्टेट्स, तो इन स्टेट्स में बांटना है, तो क्या ये सब में बराबर है? क्या यूपी और बिहार में बराबर है? The answer will be no. क्या महाराष्ट्र में बराबर है? नहीं, हर में आपके डिफरेंस है। तो उसी प्रकार से उस समय भी ये 11 प्रोविंसेस में अलग अलग थे। तो अब यहाँ पर ये समझने की बात है, पहली पॉइंट यहाँ पर आप नोट करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, कि जो यहाँ पर आपके रिप्रेजेंटेशन था 11 प्रोविंसेस में, वो किस बेसिस पर था, तो वो आपके पॉपुलेशन के बेसिस पर था। पॉपुलेशन के बेसिस पर आपका ये जो था रिप्रेजेंटेशन था। और वो भी अगर हम देखें तो पॉपुलेशन के बेसिस पर बेसिकली जो था 10 लाख पर एक, यानी 10 लाख पर आपके एक रिप्रेजेंटेटिव थे, यानी 10 लाख पीपल्स हैं तो आपके एक सीट्स होंगे, इस प्रकार से आप सकते हैं। तो जहाँ पर जितने लैक्स पीपल होंगे वहाँ पर उस अनुसार से सीट्स आपके मिले होंगे। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट बात आ जाती है कि जो वोटिंग हुई थी वो किस बेसिस पे हुई थी, तो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम से हुई थी। अब ये सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या सिस्टम होता है, ये हम प्रेसिडेंट के टॉपिक में बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, because हमारे यहाँ भी प्रेसिडेंट का भी इलेक्शन जो है वो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के ही अंतर्गत होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये चीज समझने की बात हो गई कि बेसिकली क्या ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी वो क्या इलेक्टेड थी, इलेक्टेड थी, तो क्या ये फुल्ली इलेक्टेड कह सकते हैं? The answer is no. <clears throat> ये जो बेसिकली थी वो आपकी पार्शियली इलेक्टेड और पार्शियली नॉमिनेटेड बॉडी थी, यानी कि कुछ इसके मेंबर इलेक्टेड भी थे और कुछ इसके नॉमिनेटेड भी थे। तो बेसिकली नॉमिनेटेड कौन थे, तो जितने भी सीट्स आप देखेंगे प्रिंसली स्टेट के वो सारे नॉमिनेटेड थे। जो प्रिंसली आपके स्टेट्स के देखने का आपको मिलते हैं वो सारे नॉमिनेटेड थे। किनके द्वारा? हेड्स के द्वारा। प्रिंसली स्टेट्स के हेड्स के द्वारा जो है वो नॉमिनेटेड सीट्स जो है वो आपके किए गए थे। इसके अलावा अगर हम पार्शियली इलेक्टेड की बात करते हैं तो पार्शियली इलेक्टेड में आपके सामने ब्रिटिश प्रोविंस हो जाएंगे। जो भी ब्रिटिश प्रोविंस था वहां पर आपको पार्शियली इलेक्टेड देखने को मिले। तो नॉमिनेटेड तो सीधा सीधा समझा जाता है कि नॉमिनेटेड यानी कि उसके जो हेड्स होंगे वो किसी एक मेंबर को क्या करेंगे, नॉमिनेट कर देंगे। बट इलेक्टेड में क्या, बेसिकली इलेक्शन हुआ कैसे? इलेक्शन के भी दो टाइप्स होते हैं, आपको पता होना चाहिए। एक होता है डायरेक्ट इलेक्शन, एक होता है indirect election. What is the basic difference between the direct election and the indirect election? In direct election basically we go to vote, but in indirect election we go to vote for the representative, then representative vote for the other representative. For example, अगर आज हम डायरेक्ट इलेक्शन की बात करते हैं तो आज हम लोकसभा की बात कर सकते हैं, वो डायरेक्ट इलेक्शन है। राज्यसभा की बात कर सकते हैं, वो इनडायरेक्ट इलेक्शन है। या फिर आप प्रेसिडेंट के इलेक्शन की बात कर सकते हैं, वो इनडायरेक्ट इलेक्शन है। कैसे? आप लोकसभा में डायरेक्ट जाते हैं और अपनी जगह के एमपी को आप वोट करते हैं, सांसद जो होते हैं बेसिकली उसे आप वोट करते हैं और आप उन्हें इलेक्ट करते हैं। बट क्या आपने कभी राज्यसभा या प्रेसिडेंट को किया है? नहीं। आप जाते हैं और आप अपने एमएलए को करते हैं, एमपी को करते हैं, वो बेसिकली फिर बाद में जाकर प्रेसिडेंट के इलेक्शन में या राज्यसभा के इलेक्शन में आते हैं। कौन प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करता है, कौन राज्यसभा के मेंबर्स के में करता है, वो सारी चीज़ों को हम देखेंगे। आपको बेसिक यहाँ समझना होगा कि डायरेक्ट इलेक्शन और इनडायरेक्ट इलेक्शन में बेसिक डिफरेंस क्या होता है। तो यहाँ पर जो ये इलेक्शन हुआ था वो हुआ था इनडायरेक्ट इलेक्शन। क्या यहाँ पर adult suffrage, universal adult suffrage देखने के लिए मिला था? तो the answer is no, universal adult suffrage नहीं मिला था। यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज यानी कि जो भी 18+ है, अगर उनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स है तो उन्हें वोट करने का अधिकार था।
The answer is no. यहाँ पर रिच और एजुकेटेड, यानी जिनके पास पैसे थे और जो एजुकेटेड थे उन्हीं को सिर्फ यहाँ पर वोट करने के लिए मिला था। यही कारण है कि आप देखेंगे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बहुत सारे हमें क्रिटिक्स भी देखने के लिए मिलता है, जो कि हम मेंस के टॉपिक में डिस्कस करते हैं, क्रिटिसिज्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, तो वो हम उसमें डिस्कस करेंगे। तो इनडायरेक्टली इलेक्टेड यहाँ पर मेंबर्स थे, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखें तो स्टार्टिंग में जो 93 मेंबर्स थे उन्होंने 93 सीट्स यानी प्रिंसली स्टेट के उन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं किया था, लेकिन बाद में अगर आप देखेंगे माउंटबेटन प्लान के बाद उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। <coughs> एक छोटा सा फैक्ट है जो कि यूपीपीसीएस में आमतौर पे आता रहता है, तो मैं बता देता हूँ, लॉजिकल बातें हैं बट फिर भी आप ध्यान रख सकते हैं, महात्मा गांधी इसके पार्ट नहीं थे, तो ये आते रहता है, that's why मैंने आपको ये बता दिया। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा आपका, इसका थर्ड टॉपिक, वो है working of not Indian, it is just constituent assembly, then working of constituent assembly. अब वर्किंग को हम थोड़ा सा समझेंगे, ये बात भी यहाँ पर सारी इंपॉर्टेंट हो जाएगी क्योंकि स्टेटमेंट में इस तरह के क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते हैं। तो जो पहली बात आती है कि जब इन्होंने स्टार्ट किया तो इनकी फर्स्ट मीटिंग कब हुई, फर्स्ट मीटिंग कब हुई, तो जो हमें फर्स्ट मीटिंग देखने के लिए मिलता है वो हमें फर्स्ट मीटिंग जो है वो देखने के लिए मिलता है 9 दिसंबर 1946 में। तो इलेक्शन कब हुआ बेसिकली, तो इलेक्शन इसी साल अप्रैल और मई में आपके यहाँ पर इलेक्शंस होते हैं, सॉरी जुलाई एंड अगस्त में इलेक्शंस हुए थे। The elections were held in July and August. और ये इलेक्शन का रिजल्ट क्या रहा, बेसिकली ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है बट फिर भी आप लिख सकते हैं, Congress won 208 seats, Muslim League भी थी उस समय <coughs> that has won 73 seats. और इसके बाद अगर हम बात करते हैं अदर्स की, तो others have won 15 seats. तो अदर्स ने कितने सीट्स जीते थे, 15, ठीक है। बाद में आप देखेंगे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सॉरी जो मुस्लिम लीग की सीट है वो बाद में वैकेंट हो जाएगी, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब वर्किंग में हम लोगों ने देख लिया क्या कि पहला मीटिंग कब हुआ, 9 दिसंबर 1946 को। इस मीटिंग को मुस्लिम लीग ने क्या किया था, बाइकॉट किया था। Muslim League boycotted this meeting. अब पहली बार मीटिंग हुई तो कोई ना कोई प्रेसिडेंट होंगे, तो यहाँ से जो भी बातें होंगी वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी।
तो सबसे पहले आपको टेम्पोररी प्रेसिडेंट देखने के लिए मिलेंगे। तो टेम्पोररी प्रेसिडेंट जो थे वो आपके थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ये आपके टेम्पोररी प्रेसिडेंट देखने के लिए मिलते हैं। क्यों ये बने? बेसिकली ये ओल्डेस्ट मेंबर थे उस समय। जितने भी मेंबर सेलेक्ट हुए उनमें सबसे ज्यादा ओल्ड कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो इन्हें क्या किया गया? टेम्पोररी प्रेसिडेंट बना दिया गया। तो इसके बाद अगर आप देखेंगे कि फिर इलेक्टेड प्रेसिडेंट कौन बनते हैं? One and only, you all know that, Rajendra Prasad. तो राजेंद्र प्रसाद आपको देखने के लिए मिलते हैं जो कि इलेक्टेड <coughs> बने थे, ठीक है। तो राजेंद्र प्रसाद जो है वो आपके इलेक्टेड प्रेसिडेंट थे। इसके अलावा वाइस प्रेसिडेंट भी दो बने थे, ये इंपॉर्टेंट है, आपको ये दोनों नाम ध्यान रखना होगा। तो the first one is SC Mukherjee और दूसरे हैं VT Krishnamachari, ठीक है। तो ये दो मेंबर्स हो गए, ये दोनों कौन थे? वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। अब एक छोटा सा इंपॉर्टेंट चीज है, वर्किंग के अंतर्गत ही आता है ये, बेसिकली कहते हैं हम इसे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या आखिर बेसिकली मीनिंग क्या होता है रेजोल्यूशन का? Resolution is very simple proposal, is nothing but it is a proposal. ये एक प्रकार का प्रपोजल होता है, संकल्प जिसे कहते हैं, यानी कि कोई चीज जब आप प्रपोज करते हैं तो उसे हम रेजोल्यूशन कहते हैं। और ये एक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था जिसे प्रपोज किसने किया? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के एक मेंबर ने, the one and only, we all know that JL Nehru, Jawaharlal Nehru. इन्होंने दिसंबर 13, 1946 को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पेश किया। अब बेसिकली ये रेजोल्यूशन था क्या, ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में था क्या? तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में आपको फंडामेंटल्स देखने के लिए मिले। क्या देखने के लिए मिले? Fundamentals and philosophy of the constitution, यानी कि जो पूरा कॉन्स्टिट्यूशन उसका फिलोसफी क्या रह सकता है। जैसे आगे चल के आप बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्रिन देखेंगे, जहां पर यह बताया गया है कि बेसिस क्या है, हम कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे तो किसका बेसिस क्या होगा, हम किस प्रकार की जस्टिस की बात करेंगे, हम किस प्रकार की लिबर्टी की बात करेंगे, हम किस प्रकार की फ्रेटर्निटी की बात करेंगे, हम डेमोक्रेसी में भी किस प्रकार के रखेंगे, हम किस प्रकार के सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के साथ जाएंगे, कौन जो इसके सोर्स होंगे, यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन के सोर्स होंगे वो कौन होंगे। जैसे कि आप प्रियम्बल में देखते हैं we the people of India, ठीक है। तो ये आपको समझना होगा, समझ पा रहे हैं आप कि जेएल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन रखा था। तो यही आगे चल के इस रेजोल्यूशन का असेंबली ने कब पास किया, तो इस रेजोल्यूशन को 22 ऑफ जैन 1947 में आप देखेंगे कि जेएल नेहरू के रेजोल्यूशन को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अडॉप्ट किया या पास किया, आप इस तरह समझ सकते हैं। यही ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आगे चलकर हमारे प्रियम्बल बनेगा, that is the preamble, the preface of the Indian constitution. Indian constitution का अगर आप प्रीफेस देखेंगे तो that is nothing but the preamble. Preamble is an identity card of the Identity card of your constitution, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं, थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट एक्ट आ जाता है तो जिसे हम थोड़ा सा देखेंगे, वो है इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947। ये थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट एक्ट है जिसके बारे में हम देखेंगे। क्यों हम देख रहे हैं? Because इसका संबंध कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से। बहुत सारे सर्टेन चीजें हैं जो हमें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं with the help of the Indian Independence Act. Actually हुआ क्या, जब हमें इंडिपेंडेंस मिली 1947 में, तो बेसिकली इसी एक्ट के अंतर्गत हमें देखने के लिए मिलता है। तो इस एक्ट में बहुत सारे प्रोविजंस थे जहां पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से रिगार्डिंग भी हमें कुछ प्रोविजंस देखने के लिए मिलते हैं। उन्हीं प्रोविजंस को हम यहाँ पर डिस्कस करने आए हैं। तो सबसे पहला जो प्रोविजन हमें देखने के लिए मिलता है वो ये है कि इसने असेंबली को एक सोवरेन बॉडी बनाया। सोवरेन बॉडी, देखिए आमतौर पे हम सोवरेन को बहुत अच्छे से प्रियम्बल में डिस्कस करते हैं, बट मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि सोवरेन बॉडी किसे कहते हैं। एक ऐसी बॉडी को हम सोवरेन बॉडी कहते हैं जिसका बाहर से आउटसाइड इन्फ्लुएंस नन हो, यानी कि आउटसाइड इन्फ्लुएंस कुछ ना हो, ये खुद से अपने डिसीजंस ले सकता है, आउटसाइड इंटरफेरेंस ना हो। जैसे कि Indian constitution is an sovereign, मतलब इंडियन Parliament जो है वो एक प्रकार का सोवरेन अथॉरिटी है जो कि अपने से क्या कर सकता है, कोई भी डिसीजंस ले सकता है, उस पर बाहर के इन्फ्लुएंस नहीं होंगे, तो उसे हम कहते हैं सोवरेन बॉडी। फिर इसने असेंबली के बारे में बताया कि assembly is going to work for two ways, दो काम करने वाली है असेंबली। असेंबली कितने कार्य करने वाली है? असेंबली जो है वो दो कार्य करने वाली है, इंपॉर्टेंट दो कार्य होंगे जो असेंबली करने वाली है। तो असेंबली कौन कौन से दो इंपॉर्टेंट कार्य करने वाले हैं? तो first the important work will be the constituent body. एक कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी के रूप में वर्क करेगी, एक लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में वर्क करेगी। अब ये बेसिकली दोनों में डिफरेंस क्या है सर? जैसे कि आप अगर देखते हैं तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो फॉर्मेशन हुआ था वो बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए हुआ था, तो कॉन्स्टिट्यूशन तो बनाएगी ही, भारत का कॉन्स्टिट्यूशन, भारत का संविधान का निर्माण करने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की स्थापना हुई, तो वो अपना कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली तो बनाएगा ही। लेकिन इसके साथ साथ अब जब भारत एक इंडिपेंडेंट नेशन हो चुका है तो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस भी चाहिए, क्योंकि उसमें Parliament तो था नहीं कि रूल्स एंड रेगुलेशंस रन करने के लिए किया जाता है, तो एक लेजिस्लेटिव बॉडी चाहिए जो कि रूल्स एंड रेगुलेशंस बना सके। तो ये कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी के रूप में भी वर्क कर रही थी और साथ ही साथ लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में भी वर्क कर रही थी। बस डिफरेंस ये था कि कुछ मेंबर्स को डिमार्केट कर दिए गए थे। जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जब बात आती थी तो वहां पर प्रेसिडेंट, हम लोगों ने भी बात की, राजेंद्र प्रसाद थे आपके। लेकिन जैसे ही लेजिस्लेटिव बॉडी की बात आती थी तो जीवी मवलांकर, G Mavalankar was the first speaker of India also, first speaker of Lok Sabha basically कह सकते हैं, तो वो थे। तो यहाँ पर वो दोनों तरफ से यानी Parliament के रूप में वर्क भी कर रही है और साथ ही साथ जो है कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के रूप में भी यहाँ पर वर्क कर रही है, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने चीज़ों को डिस्कस किया, हम लोगों ने यहाँ पर कॉम्पोजिशन को भी डिस्कस किया, हम लोगों ने यहाँ पर वर्किंग को भी डिस्कस किया और इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के अंतर्गत जो चीज़ें बदली थी उसे भी हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया। अब हमें देखना होगा फंक्शंस के बारे में, को देखना पड़ेगा, फंक्शंस को देखना पड़ेगा कि आखिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने क्या क्या फंक्शंस किए। देखिए सबसे पहले तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि 2 साल 11 महीने 18 दिन, यानी कि 2 years 11 month and 18 days taken for the Indian constitution. Bharat के संविधान को बनने के लिए 2 साल 11 महीने 18 दिन, इसीलिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को lengthiest constitution of the world, lengthiest written constitution of the world का भी यहाँ पर टाइटल दिया गया है। तो यहाँ पर 2 साल 11 महीने 18 दिन लगे थे, जहां पर अगर आप देखें तो टोटल 11 सेशंस हुए थे। कितने सेशंस हुए थे? टोटल 11 सेशंस हुए थे जहां पर ये चीजें हुई थी। तो इसमें क्या सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के काम हुए थे? The answer will be no. Constituent के अलावा भी चीजें हुई थी। जैसे कि अगर आप 1949 की मैं पहले बात कर लेता हूँ तो 1949 में इंडिया को कॉमनवेल्थ का मेंबर बनाया था, यानी कि कॉमनवेल्थ के मेंबरशिप के लिए रेटिफाई किया था, यानी कि दिया था रिकॉग्निशन कि India is now the member of Commonwealth. अब ये कॉमनवेल्थ होता क्या है? बेसिकली कॉमनवेल्थ एक ग्रुप है जिसमें कि ब्रिटिशर्स के जितने भी कॉलोनीज थे उस टाइम पे उन सभी का एक ग्रुपिंग है। तो इस ग्रुपिंग में भारत भी पार्ट लिया था। अब यहीं पे सवाल उठ जाता है कि क्या कॉमनवेल्थ में पार्ट होने से सोविन पे खतरा होता? तो आंसर is no. Commonwealth का यहाँ पर सोवरेनिटी पे कोई खतरा नहीं था। सोवरेनिटी क्या? That is Commonwealth की मेंबरशिप लेने से क्या इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में कोई डिफरेंस या फिर क्या Parliament के कोई रूल एंड रेगुलेशन बनाने में किसी प्रकार का इन्फ्लुएंस होगा? तो the answer will be no, किसी प्रकार का यहाँ पर नहीं होगा। इसके अलावा नेशनल फ्लैग, एक कमेटी बनाई गई थी, आगे हम चल के डिस्कस करेंगे। नेशनल फ्लैग पे एक एडहॉक कमेटी बनी थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में। बट देखिए नेशनल फ्लैग को अडॉप्ट किया गया था 22 जुलाई 1947 और हमारे सामने नेशनल सॉन्ग भी आ जाता है और नेशनल एंथम भी आ जाता है। ये दोनों को किया गया था 24 जैन 1950, ठीक है। अब देखिए इस सभी चीज़ों को याद करने के डिफरेंट डिफरेंट ट्रिक्स हो सकते हैं, निमोनिक्स हो सकते हैं, जिसे आप अपने अनुसार बना सकते हैं। Let's say मैं आपको कुछ एग्जांपल्स के थ्रू मैं बताता हूँ। जैसे कि नेशनल फ्लैग, कोई भी देश अगर मान लेते हैं कोई भी देश है, अगर वो इंडिपेंडेंट हो गया, एक नेशन बन गया, तो उसे क्या चाहिए होगा कि रिकॉग्निशन चाहिए होगा, एक सिंबल चाहिए होगा, यानी कि एक फ्लैग चाहिए होगा। तो एक फ्लैग कब आ गया? 1947, जब हमें इंडिपेंडेंस मिली। लेकिन जब हम लोग अपने देश के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन बना लेंगे, एक रूल बुक बना लेंगे तो उस समय हमें क्या, हमें एक नेशनल सॉन्ग और एक नेशनल एंथम भी मिल जाता है, तो उसे हम 1950 के अंतर्गत रख सकते हैं। ये जस्ट एक निमोनिक्स है जिसे आप याद करने का तरीका समझ सकते हैं कि नेशनल फ्लैग कब आया 1947 में, क्योंकि हमें इंडिपेंडेंस उस समय मिली थी। नेशनल सॉन्ग और नेशनल एंथम 1950 में आया, क्योंकि उस समय हमारे कॉन्स्टिट्यूशन क्या हुआ था, तैयार हो गया। इसके जो डेट्स है not important, but इसके लिए भी आप अपने अनुसार निमोनिक्स बना सकते हैं। मेरे पास निमोनिक्स है बट मैं आपको यहाँ पर ओपनली नहीं बता सकता। The reason is very simple, they are funny ones, और आप भी इसी टाइप के कुछ अपने थोड़े फनी बना सकते हैं ताकि वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो, यानी कि आप उसको याद कर सके अपने अनुसार, ठीक है। तो यहीं पर हमें देखने के लिए मिलते हैं कि पहली बार जो भारत के इलेक्टेड जो प्रेसिडेंट थे राजेंद्र प्रसाद, वो भी बनते हैं कब, 24 जैन को, 2 दिन पहले, 24 जैन 1950 को अडॉप्ट करने से 2 दिन पहले आपके प्रेसिडेंट बनते हैं। और जो फाइनल सेशन होता है वो भी यहीं पर होता है। तो इसी फाइनल सेशन में जो 11वां सेशन था, 11th, total 10 हो गए थे पहले और ये 11वां सेशन था। 11वें सेशन में ही हमें ये देखने के लिए मिलता है कि राजेंद्र प्रसाद को यहाँ पर इलेक्टेड प्रेसिडेंट बनाया जाता है। अब देखिए कोई भी अगर वर्क होता है तो कहीं पे भी कोई भी वर्क होती है वो कमेटी बेस पे होती है, चाहे कहीं भी आप देख लें। Let's say आप आज के Parliament को देखते हैं तो Parliament में भी आप देखेंगे एडहॉक कमिटीज हैं, स्टैंडिंग कमिटीज है। वो सारे किस लिए कमिटीज होते हैं? वो कमिटीज होते हैं ताकि डिफरेंट कमिटीज के थ्रू डिफरेंट वर्क्स असाइन किया जा सके, जहां पर उन वर्क्स को किया जा सके। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हमें कुछ कमिटीज देखने के लिए मिलते हैं, that could be the major committees, ठीक है, कुछ मेजर कमिटीज है। देखिए आमतौर पे अगर आप लक्ष्मीकांत में देखेंगे तो एक बहुत बड़ी लिस्ट आपको देखने के लिए मिलती है, बट उतनी बड़ी लिस्ट की जरूरत नहीं है, मैं कुछ इंपॉर्टेंट बता दूंगा, ऐसे मैं आपको अपने टेलीग्राम पे वो डाल दूंगा ताकि आप उसको याद कर सकते हैं। देखिए जवाहरलाल नेहरू, जहाँ पे भी यूनियन या स्टेट आ जाए तो आपके ये हो जाएंगे। तो यूनियन के दो होंगे, यूनियन पावर कमेटी और यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, और स्टेट कमेटी भी जो होंगे उसमें यही आ जाएंगे। इसके बाद आपके सरदार पटेल आएंगे, तो Sardar Patel rules and procedure committee के एक थे, and the next one is the advisory committee on fundamental rights, minorities, tribal and excluded areas के रिलेटेड जो थे वो भी सरदार। अब यहीं पे देखेंगे फंडामेंटल राइट्स के ऊपर एक एडहॉक कमेटी भी बनी जिसके जेबी कृपलानी थे, माइनॉरिटीज पे भी बनी जिसके हरेंद्र कुमार थे, ट्राइबल्स पे भी बनी थी जिसके गोपीनाथ बरदौली थे, एवी ठाकर थे एक्सक्लूडेड। तो ये सारे उतना जरूरी नहीं है, आप ऐसे देख सकते हैं लक्ष्मीकांत बुक में। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर बात करते हैं एक प्रोविंशियल कमेटी की, तो हमारे सामने एक प्रोविंशियल कमेटी देखने के लिए मिलती है, प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, वो आपके सरदार पटेल हो जाएंगे।
जस्ट अ मिनट, अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको ये कर लेंगे। Sardar Patel was related to provinces, आपको पता होगा उनका बहुत ही बड़ा इन्फ्लुएंस था। जब हमारे इंडिया का इंडिपेंडेंस हुआ था तो बहुत सारे वो प्रिंसली स्टेटों में टूटा हुआ था, तो उसको फिर एक यूनिफाइड यूनियन ऑफ स्टेट्स बनाने में बहुत बड़ा रोल था। यहाँ रूल्स के जो थे वो बेसिकली राजेंद्र प्रसाद थे, यानी कि रूल्स ऑफ प्रोसीजर कमेटी या स्टीयरिंग कमेटी हम कहते हैं, उसके कौन थे? तो राजेंद्र प्रसाद थे। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो the most important drafting committee, आप सभी को पता होगा कि ड्राफ्टिंग कमेटी के कौन थे, तो ड्राफ्टिंग कमेटी के BR Ambedkar. क्या BR Ambedkar अकेले थे? The answer is no, 7 members थे। आमतौर पे नहीं पूछा जाते हैं, लेकिन अगर आप कहीं भी टेस्ट सीरीज देंगे तो डेफिनेटली वो इस तरह के क्वेश्चंस आपको सामने फ्रेम करेंगे, तो उसके लिए आप नोट करना चाहते हैं कर सकते हैं, अदर देन that कोई नहीं पूछने वाला आपसे कि कौन थे। तो जैसे KM Munshi थे, उसके बाद अदाली कृष्ण स्वामी अय्यर थे, फिर N Gopal स्वामी थे, फिर मोहम्मद सादुल्ला थे, फिर BL Mitter थे, या फिर DP Khaitan थे। तो ये सारे 7 मेंबर्स थे, आप देख सकते हैं, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा अगर आप देखते हैं तो आपको ये देखने के लिए मिलता है इनैक्टमेंट ऑफ the constitution. अब ये सारे तो हो गए काम, अब इनैक्टमेंट ऑफ the constitution, तो कॉन्स्टिट्यूशन का इनैक्टमेंट कब हुआ था? देखिए, जब कॉन्स्टिट्यूशन जब हमारा बना और जब हम लोगों ने इसे अडॉप्ट किया, यानी कि 26 नवंबर 1949 को जब हम लोगों ने इसे अडॉप्ट किया, तो इसमें प्रियम्बल, 395 आर्टिकल्स, 8 शेड्यूल्स है। ये प्रेजेंट नहीं है, प्रेजेंट में आपको तो 490 हो गए, यहाँ पर आपको 12 शेड्यूल्स हो गए, बट ये प्रेजेंट नहीं है, ये उस समय का था आपका 26 नवंबर को। तो ये जो था उस समय का भी लेंदीएस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन था, ठीक है। इसी पे एक बात आ जाती है कि प्रियम्बल जो है वो पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद आया था, यानी preamble was enacted after the entire constitution. कहने का मतलब आप समझेंगे कि प्रियम्बल क्या है। प्रियम्बल में फंडामेंटल्स हैं, फिलोसफी है, तो वो हम पहले नहीं बता सकते, वो कब आएगा? बाद में आएगा, जब चीजें पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी तब एक समरी के रूप में आपके सामने क्या देखने के लिए मिलेगा, प्रियम्बल देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद हम इन्फोर्समेंट की अगर बात करें, इन्फोर्समेंट ऑफ the constitution, तो देखिए <clears throat> basically जो है वो आपका 26 नवंबर 1949 को ही आपका कॉन्स्टिट्यूशन बन गया था, जहां पर सिटीजनशिप, इलेक्शन, या फिर आप बात करें provisional parliament, temporary and transitional provisions, ये सारे उसी समय आपके आ गए थे। लेकिन जो रेस्ट थे वो 26 जनवरी 1950 को आए थे। Why this date is important, आप इसको बताएंगे हिस्ट्री में, ये डेट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी कारण से इसी दिन हमारा रिपब्लिक डे भी है, that is means constitution को इसी दिन क्या किया गया था, इनैक्ट किया गया था, ठीक है।
इसके अलावा देखिए हम लोगों ने मेकिंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्कस किया। The last एक फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ कि 15 मेंबर्स जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 15 मेंबर वुमेन थे। तो अगर कहीं भी आपको इस तरह का कोई फैक्ट देखने के लिए मिल जाए कि वुमेन्स एक भी नहीं थे तो the answer will be no, 15 आपके वुमेन मेंबर्स भी थे। अब इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपको बता देता हूँ, कुछ फैक्ट्स ये सारे आपके पीसीएस एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। <clears throat> देखिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का अपना एक सिंबल था, तो वो सिंबल आप देख सकते हैं विकीपीडिया ये सब पे जाके, उसमें एक एलिफेंट है। बेसिकली वो फिगर कुछ इस प्रकार से आपका एक सर्कल है, इस पे आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, बीच में आपका पूरा इंडिया का मैप बना हुआ है इंक्लूडिंग पाकिस्तान, और इसके ऊपर आपको एक एलिफेंट देखने के लिए मिलेगा, तो वो आपका एक सिंबल है। <clears throat> इसके बाद एक CDS में ये क्वेश्चन आ चुका है, आप चेक कर लेंगे कि BN Rao जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर। तो अब हो सकता है कि आपसे पूछ ले कि सेक्रेटरी कौन थे सीए के, मतलब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, तो secretary was none other than HVR Iyer या फिर आइगर, ठीक है। तो ये आपके कौन थे, सेक्रेटरी थे। इसके अलावा अगर हम देखें तो एक और आपसे पूछा जा सकता है कि who was the chief draftsman, chief draftsman कौन थे, तो SN Mukherjee जो थे वो चीफ ड्राफ्टमैन थे आपके। इसके अलावा देखिए कुछ दो तीन इंपॉर्टेंट और फैक्ट्स हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन जब हमारा बना तो कैलीग्राफर यानी हैंड रिटन था तो कैलीग्राफर होंगे, तो एक कैलीग्राफर का नाम आप याद रख सकते हैं प्रेम बिहारी रैजडा, ये कैलीग्राफर थे। इसके अलावा जो नंद लाल बोस या फिर BR Sinha, ये दो जो व्यक्ति थे वो डेकोरेटर थे, यानी इन्होंने डेकोरेट किया था। हिंदी वर्जन जो था कॉन्स्टिट्यूशन का, उसकी कैलीग्राफी जो की थी वो वसंत कृष्णन वाडिया ने की थी, और इसको किसने ही किया था डेकोरेट, तो फिर से नंदलाल बोस ने, ठीक है। इसके बाद जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था उस पर कितने मेंबर्स की साइन है, तो 284 मेंबर्स की साइन है। ये सारे छोटे फैक्ट्स हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, that's why मैंने आपको इसको बता दिया, ताकि आपको अगर फैक्ट से रिलेटेड भी कोई चीज आती है तो आप इजीली उसको क्या कर सकते हैं, एग्जाम में आराम से इसको मार्क कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हम लोगों ने क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस किया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों ने पहले समझा कि what is polity and what is constitution, basic difference को समझा कि polity is basically all about the rule and ये आपका क्या है तो है कॉन्स्टिट्यूशन।
ठीक है, तो किसी भी कंट्री को गवर्न करने के लिए कुछ रूल्स चाहिए, कुछ प्रोविजंस चाहिए, उसे हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। और पॉलिटी क्या है? अप्लाइड फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, जो मैंने आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाया कि आर्टिकल 17 में हम अनटचेबिलिटी की बात करते हैं, प्रोहिबिशन ऑफ अनटचेबिलिटी की बात करते हैं, और उसी का पॉलिटी वर्जन यानी पॉलिटिकल सिस्टम के वर्जन में आपको अनटचेबिलिटी एबोल्यूशन एक्ट 1955 देखने के लिए मिलता है, जिसे Parliament ने इनैक्ट किया है। 1976 में इसका नाम बदलकर सिविल राइट्स कर दिया गया था, जो कि आपका। फिर इसके बाद अगर हम देखें बेसिकली इसे सिविल राइट्स कर दिया गया था 1976, सिविल राइट्स एक्ट 1976। इसके बाद कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है उसका रोल आ जाता है, जहां पर हम देखते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को किसने बनाया है, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया है। फिर हम लोगों ने पहला टॉपिक इसमें डिस्कस किया, सब टॉपिक कह सकते हैं इवोल्यूशन, जहां पर 1924 में आप देखते हैं स्वराज पार्टी ने पहली बार अपने रांची कॉन्फ्रेंस में जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का क्या किया था, डिमांड प्रपोजल रखा है। इसके बाद फिर MN Roy की बात आ जाती है, तो MN Roy ने 1934 में बेसिकली कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिमांड रखे थे, वो एक कम्युनिस्ट मूवमेंट से रिलेटेड थे भारत में। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो INC यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 1935 में इस डिमांड को रखा। फिर 1940 में अगस्त ऑपर ब्रिटिशर्स के साइड से ये डिमांड को क्या किया, एक्सेप्ट कर लिया। इसके बाद क्रिप्स प्रपोजल को हम देखते हैं, तो क्रिप्स प्रपोजल 1942 में आया, जिसने इस प्रपोजल को रिजेक्ट किया। लेकिन हमारा जो आज का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमें देखने के लिए मिलता है वो कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत ही इसे बनाया गया है और इसी ने इस डिमांड को क्या किया था, एक्सेप्ट किया था। इसके 3 मेंबर्स हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पैट्रिक लॉरेंस हो गया, स्टैफोर्ड क्रिप्स हो गया और एवी अलेक्जेंडर हो गया। कॉम्पोजिशन की हम लोगों ने बात की कि 292 आपके मेंबर्स थे ब्रिटिश इंडियन गवर्नर्स के प्रोविंस से, फिर चीफ कमिश्नर प्रोविंस से 4 थे, प्रिंसली स्टेट से 93, टोटल आपके मेंबर्स थे 389। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि ये क्या फुल्ली इलेक्टेड बॉडी थी? नहीं, partially elected, partially nominated. Nominated कहाँ थी? प्रिंसली स्टेट में, ब्रिटिश प्रोविंस और चीफ कमिश्नर प्रोविंस में आपके इलेक्टेड थी। इलेक्शन किस प्रकार का हुआ था? तो इनडायरेक्ट इलेक्शन हुआ था, जहाँ पर इलेक्शन के राइट्स किसे मिले थे? तो रिच एंड एजुकेटेड को मिले थे। फिर इसके बाद वर्किंग की बात की हम लोगों ने, पहली मीटिंग दिसंबर 9, 1946 में हुई। इसके बाद अगर आप देखें तो पहले temporary president doctor Sachchidanand Sinha बने थे, बट अगर हम देखें जो इम्पोर्टेंट प्रेसिडेंट जो इलेक्टेड बने थे वो आपके राजेंद्र प्रसाद थे। इन्हें क्यों बनाया गया था सच्चिदानंद सिन्हा को? Because he was old है। वाइस प्रेसिडेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है SC Mukherjee होगा और VT Krishnamachari हो गए। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को पास किया गया था दिसंबर 13, 1946 में जवाहरलाल नेहरू, जो आगे चलकर क्या बनता है, प्रियम्बल का बेस मटेरियल बनता है। इंडियन इंडिपेंडेंस ने बताया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारी एक सोवरेन बॉडी है, दो तरह से वर्क करने वाली है, कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी के रूप में और लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में। इसके बाद अगर हम फंक्शंस की बात करें तो 2 साल 11 महीने 18 दिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनने में लगे थे। इसी कारण से ये सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है जहां पर स्टार्टिंग में आपको 395 आर्टिकल्स, 8 शेड्यूल्स देखने के लिए मिलते हैं और एक साथ प्रियम्बल भी। तो 1949 में इंडिया को क्या कॉमनवेल्थ का मेंबर यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने रेटिफाई कर दिया था। इसके अलावा नेशनल फ्लैग आपका आता है 12 जुलाई 1947 को। फिर आपका national song and national anthem आता है 24 जनवरी 1950 को। इसके बाद आपके इलेक्टेड जो प्रेसिडेंट आते हैं ऑफिशियली रूप से वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आते हैं 24 जनवरी 1950 को। फिर कुछ मेजर कमिटीज़ बने थे जैसे कि Jawaharlal Nehru union powers and union constitution के थे, फिर स्टेट कमेटी के भी थे, फिर रूल्स एंड प्रोसीजर के राजेंद्र प्रसाद थे, और आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो प्रोविजनल के थे। साथ साथ जो आपकी fundamental rights, minorities, tribal and इस पे जो एडवाइजरी कमेटी थी उसके भी थे, ठीक है। फिर ड्राफ्टिंग कमेटी के BR Ambedkar थे, जिनके साथ मेंबर्स थे KM Munshi थे, फिर अलादी कृष्णमाचारी अय्यर थे, फिर N Gopal स्वामी थे, फिर सादुल्ला थे, फिर BL Mittal थे, फिर DP Khaitan थे। तो ये सारे थे आपके। इसके बाद ये मैंने बता ही दिया आपको। Then the last thing that we discussed were 15 इसमें टोटल वुमेन्स थे। और इसका सिंबल्स की बात करें तो एक एलिफेंट इनका सिंबल था। BN Rao इनके कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे, सेक्रेटरी का नाम HB Iyer थे, चीफ ड्राफ्टमैन SN Mukherjee थे आपके, प्रेम बिहारी राजदाड़ा जो थे वो आपके कैलीग्राफर थे, Nandlal Bose and BR Sinha जो थे वो आपके डेकोरेटर थे। BR Sinha ने हिंदी वाले को भी डेकोरेट किया था, बट हिंदी में कैलीग्राफर आपके वसंत कृष्णा वैयर थे। और कॉन्स्टिट्यूशन पर हमें साइन जो है वो देखने के लिए मिलता है 284 मेंबर्स का। तो उम्मीद करता हूँ कि जितने भी चीज़ें मैंने आपको क्लियर करने की कोशिश की इस वीडियो में वो सारी क्लियर हो चुकी होगी। For PDF you can join the channel, that is ACE IAS। Defence वाले जो भी होंगे वो इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों ही हमारा चैनल है। डिफेंस वाले जो CDS CAPF के लिए पूरी तरह से डेडिकेटेड प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको वो इसको ज्वाइन करेंगे, बाकी सारे इसको ज्वाइन कर लेंगे। इसमें हम आपको PDF provide कर देंगे और इसके अलावा जो क्विजेज हैं और ये सारे वो आके आपको मिलेंगे। डाउट्स अगर कुछ भी होंगे तो डेफिनेटली एक कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, कमेंट सेक्शन में आप डाउट पूछ सकते हैं। अपना फीडबैक जरूर देंगे। The reason is that ये हमारा फर्स्ट क्लास था, तो आप अपने फीडबैक्स दे सकते हैं डेफिनेटली। कैसा लगा आपको, नहीं लगा, वो सारी चीज़ें आप इसमें बता सकते हैं। Thank you and have a nice day friends.